Hello students, welcome to AffairsCloud Learn to Lead. My name is Vikas Rana. So students, हमारी एक एप्लीकेशन है कैरियर क्लाउड्स के नाम से, जो कि आप डाउनलोड कर सकते हैं थ्रू प्ले स्टोर। ये एप्लीकेशन एंड्रॉयड फ़ोन्स के लिए अवेलेबल है। Once you have downloaded, log in through your Gmail ID and आपको होम पेज पे ट्रांसफर कर दिया जाएगा। आप होम पेज पे देखेंगे आपको जो भी कोर्स ऑफर किए जाते हैं हमारे द्वारा एंड जो आपने कोर्स परचेज किया हुआ है। अगर आप विकास टेन का कोड यूज करते हैं तो आपको स्ट्रेट अवे टेन परसेंट का डिस्काउंट मिल जाएगा। बट हमारा कोर्स इतना बेटर क्यों है, why we think कि हमारा course one of the best course है in the industry for preparing for current affairs, क्योंकि हम Current Affairs डेली बेसिस पे प्रोवाइड करते हैं, जिसमें से डेली बेसिस पे आपको बीस क्वेश्चंस की क्विज प्रोवाइड की जाएगी जो आपकी रिवीजन में बहुत हेल्प करेगी। एक पीडीएफ प्रोवाइड की जाएगी डेली बेसिस पे of the current affairs of that particular day. Similarly weekly basis पे आपको पचास क्वेश्चंस की क्विज और PDF of compiled current affairs of week and monthly basis पे आपको एक टॉप हंड्रेड Current Affairs की पीडीएफ प्रोवाइड करी जाएगी, जो उस पूरे महीने का Current Affairs का जिस्ट होगा, जो प्रिपरेशन में रिवीजन पर्सपेक्टिव से बहुत इंपॉर्टेंट होता है। आपको लगेगा हम सिर्फ इतना प्रोवाइड करते हैं, लेकिन नहीं, हम इंग्लिश के साथ साथ आपको हिंदी में भी ये सारी चीजें प्रोवाइड करते हैं। Not just this, हम आपको बैंकिंग अवेयरनेस के भी Current Affairs प्रोवाइड करते हैं, बैंकिंग से रिलेटेड क्वेश्चंस भी डिस्कस कराते हैं ताकि आपकी रिवीजन हो सके फॉर बैंकिंग एग्जाम। इसी के साथ साथ हम एक नई तरीके की पीडीएफ्स आप सभी के लिए लाए हैं, एक इंटरेस्टिंग वे ऑफ लर्निंग, वो है इंफोटेनमेंट इन्फोग्राफिक्स। बड़ा ही मजेदार तरीके से आप इनको एंजॉय करते हुए पीडीएफ्स को पढ़ सकते हैं, तो इनको जरूर चेक कीजिएगा। इसी के साथ साथ हम आपको बीस टॉपिक वाइज Current Affairs भी रिवाइज कराते हैं डेली बेसिस पे। डेली एक एक टॉपिक की वीडियो आती है हमारे यूट्यूब चैनल पे, जो ट्वेंटी टॉपिक्स हैं, जैसे apps and web portals, important days, books and authors, आपके national affairs, international affairs, sports, defence, awards, इन सभी टॉपिक्स को हम मंथली बेसिस पे कवर करते हैं। एंड डेली हमारे यूट्यूब चैनल पे आपकी daily videos, monthly videos, weekly videos, topic wise videos, ये सब कवर करा जाता है, जो बहुत हेल्पफुल रहता है प्रिपरेशन के लिए। So I think this is the best course that you can find for current affairs on internet. Apart from this friends, आप जैसा मैंने बताया विकास कोड टेन, विकास टेन कोड को अगर आप यूज करेंगे। हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे। तो दोस्तों, आज की वीडियो में हम 2nd week ऑफ August के कुछ इंपॉर्टेंट Current Affairs डिस्कस करेंगे। ये सेशन आपके लिए बहुत हेल्पफुल रहेगा। फ्रेंड्स, सेशन में आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बताना चाहूँगा, अगर आप वीडियो हमारी डेली बेसिस पे देखते हैं ना, तो वीडियो को अभी पॉज कर दो। वीडियो को पॉज करके जल्दी से जो नोट्स आपने डेली बेसिस पे बनाए हैं ना, उनको रिवाइज करो। रिवाइज करने के बाद इस वीडियो को देखना, नोट्स पढ़ोगे, बहुत सारे ऐसे क्वेश्चंस हैं जो आपको बहुत इजीली कनेक्ट कर पाओगे और आपकी प्रिपरेशन में बहुत हेल्प करने वाले हैं आपको। और जो दोस्त हमारे साथ नए जुड़े हैं, आज पहली बार हमारी वीडियो देख रहे हैं, मैं उनको सजेस्ट करूंगा कि वीडियो के साथ साथ नोट्स ज़रूर बनाइएगा, बहुत हेल्पफुल रहता है।
इसी के साथ आज का कोट रहेगा, when something is important enough. जो चीज़ इंपॉर्टेंट होती है ना, अगर फिर भी आपकी किस्मत आपके खिलाफ है या फिर ऑड्स आपके फेवर में नहीं है, आप फिर भी उस चीज़ को करते हैं। जैसे सरकारी नौकरी पाना is need of the hour, तो उसके लिए आपको बहुत हार्ड वर्क करना पड़ेगा, मेहनत करनी पड़ेगी, even if the odds are against your favour. ये बहुत फेमस लाइन है किनके द्वारा? एलन मस्क के द्वारा कही गई। और एलन मस्क हम जानते ही हैं कौन है, बहुत फेमस वर्ल्ड के रिचेस्ट पर्सन है, टेस्ला के ऑनर हैं, स्पेस एक्स के, बोरिंग कंपनी के, न्यूरोलिंक के, ठीक है, स्टार लिंक के, ये सारे आपको पता होना चाहिए। देखो पढ़ाई के साथ साथ ना जब थोड़ा सा आपको मोटिवेशन दी जा रही हो ना, तो आपको मोटिवेशन भी अगर ऐसी दे दें कि उससे आपको Current Affairs भी याद हो जाए तो क्या दिक्कत है। इसी के साथ साथ फ्रेंड्स आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, हमारी वीडियो को लाइक कर सकते हैं, कमेंट कर सकते हैं अगर आपको कंटेंट पसंद आ रहा है। और कमेंट करेंगे तो हमें क्या होगा, मोटिवेशन बहुत मिलेगी फ्रेंड्स। मोटिवेशन मिलेगी तो हम आपके लिए और बेटर कंटेंट और अच्छे क्वेश्चंस फ्यूचर में आपके लिए लाया करेंगे। इसी के साथ साथ आप हमारे चैनल को शेयर कर सकते हैं अपने दोस्तों के साथ, फ्रेंड्स के साथ, कजन्स के साथ, रिलेटिव्स के साथ, नेबर्स के साथ, और उनको बताइए कि AffairsCloud एक वन स्टॉप सॉल्यूशन है Current Affairs के लिए। स्टार्ट करें अपने क्वेश्चन फ्रेंड्स। पहले पे आते हैं, मिनिस्ट्री ऑफ सिविल एविएशन के द्वारा अभी एक पहली flight of Akasa Air, Akasa Air अभी लॉन्च की गई है, 8 August को शायद इनकी पहली फ्लाइट थी। ये याद रखना है, इन्वेस्टर जो लेट झुंझुनवाला सर है, जिनका भी देहांत हो गया है, राकेश झुंझुनवाला, ठीक है, उनका बैक्ड है, मतलब वो एक काफ़ी फेमस इनमें इन्वेस्टर है, उनके द्वारा इसको लॉन्च किया गया था अकाशा एयर को। जो पहली फ्लाइट हुई थी कहाँ से कहाँ तक थी, कौन सी स्टेट में थी, महाराष्ट्र से लेके गुजरात। अगर सिटी पूछ ले तो मुंबई से लेके अहमदाबाद, गुजरात। चलिए यहाँ के जल्दी से बता दो सीईओ कौन रहेंगे, वो है विनय दुबे। विनय दुबे आपके सीईओ रहेंगे। नेक्स्ट आता है which organisation recently signed an MOU with Army Design Bureau, ADB के साथ किन्होंने अभी एक एमओयू साइन किया ताकि हिम ड्रोन अ थ्रोन प्रोग्राम को लॉन्च किया जा सके। जैसे आपका हैकेथॉन होता है ना कि आप कोडिंग करते हैं, आप प्रोजेक्ट्स डेवलप करते हैं, सिमिलरली एक ये तरीके का प्रोग्राम हिम ड्रोन अ थ्रोन लॉन्च किया गया ताकि ड्रोन्स पे वर्क किया जा सके, ड्रोन की टेक्नोलॉजी को और अच्छा किया जा सके। किस ऑर्गेनाइजेशन ने मिलके? ड्रोन फेडरेशन ऑफ इंडिया ने। और डीएफआई के कौन रहेंगे हेड? वो आपके अमित शाह ही हैं, ठीक है। तो ड्रोन फेडरेशन ऑफ इंडिया ने अभी एक टाइप किया, साइन किया है किसके साथ? एडीबी के साथ या आर्मी डिजाइन ब्यूरो के साथ, ताकि हिम ड्रोन थ्रोन प्रोग्राम को लॉन्च किया जा सके। चलिए नेक्स्ट पे आते हैं। नेक्स्ट हम बात करेंगे टेंजिंग ग्यास्टो। ये फोर्टीन्थ दलाई लामा है of the Tibetan spiritual leader, जिनको अभी ऑनर किया गया है लद्दाख के सिविलियन अवार्ड से, हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड लद्दाख का, जो कि है Pal Ngam Dustum award. I repeat, Pal Ngam Dustum award से सम्मानित किया गया फोर्टीन दलाई लामा टेंजिंग गास्टो को। तो ये याद रखेंगे, इंपॉर्टेंट रहेगा। नेक्स्ट पे आ जाते हैं जगदीप धनखड़ सर, इनके बारे में बात कर लें। ये फॉर्मर गवर्नर हैं कहाँ के? वेस्ट बंगाल के। वेस्ट बंगाल के गवर्नर का एडिशनल चार्ज किनको दिया गया है? ला गणेशन सर को दिया गया है। और ये ला गणेशन सर कहाँ के गवर्नर हैं? ये गवर्नर ऑफ मणिपुर हैं।
तो अभी president of India Ramnath Kovind जो थे, ex president of India, former president of India, उनके द्वारा ला गणेशन को एडिशनल चार्ज दिया गया था गवर्नर ऑफ वेस्ट बंगाल का, जबकि ये गवर्नर थे मणिपुर का। क्या ऐसा पॉसिबल है? बिल्कुल पॉसिबल है अंडर द आर्टिकल 153। ठीक है, अगर मैं पूछूं जगदीप धनखड़ सर जो कि अभी वाइस प्रेसिडेंट बने हैं इंडिया के, कौन से नंबर के वाइस प्रेसिडेंट बने हैं, तो ये फोर्टीन्थ वाइस प्रेसिडेंट बने हैं। द्रौपदी मुर्मू ये कौन से नंबर की प्रेसिडेंट बनी है इंडिया की? फिफ्टींथ प्रेसिडेंट बनी है। नेक्स्ट आ जाते हैं आर्कडी ड्रोकोविच। फाइड आपने सुना है? बिल्कुल सुना होगा। चेस ओलंपियाड कराया था तमिलनाडु चेन्नई में। तो फाइड का जो ऑर्गेनाइजेशन है इंटरनेशनल चेस फेडरेशन, इनके प्रेसिडेंट किनको रीइलेक्ट कर लिया गया है? आर्कडी ड्रोकोविच। ठीक है, ये कहां से बिलोंग करते हैं? स्पेन से बिलोंग करते हैं। डेप्टी प्रेसिडेंट कौन बने हैं? Vishwanath Anand deputy prime minister president बन गए हैं ऑफ फाइड। अगर मैं विश्वनाथ आनंद की बात करूं, ये पहले ग्रैंड मास्टर बने थे इंडिया के, कब? 1988 में। तो करेक्ट ऑप्शन ऑप्शन 3। नेक्स्ट हम बात करेंगे, आपको बताना है पहला, पहली डायरेक्टर जनरल ऑफ सीएसआईआर कौन बनी है? जल्दी से नाम बताइए। पहली डायरेक्टर जनरल ऑफ सीएसआईआर, ये एक सीनियर इलेक्ट्रोकेमिकल साइंटिस्ट हैं और ये पहली डायरेक्टर जनरल बनी है council of scientific and industrial research, जिसका हेडक्वार्टर न्यू दिल्ली में है। यह है नालाथाम्बी कलासेल्वी जी। नेक्स्ट पे आते हैं, क्या याद रखने को बोला था? SSLV, GSLV, PSLV, small satellite launch vehicle, geosynchronous satellite launch vehicle, polar satellite launch vehicle. तो अभी एसएसएलवी डी वन रॉकेट की मदद से, इस लॉन्च व्हीकल की मदद से अभी एक सैटेलाइट, दो चीजें लॉन्च की गई थी, आज़ादी सेट और EOS earth observation satellite 2। इसमें हमारा आपको याद हो 75 ऑब्जेक्ट्स लॉन्च किए गए थे, जिसमें इंडिया का एक फ्लैग भी था, बट ये मिशन एक फेलियर रहा था। तो मेन इसको किस ऑर्बिट में जाने की बात करी थी? 356 किलोमीटर ऑर्बिट में इसको जाने की बात करी थी। चलिए नेक्स्ट पे आते हैं। नेक्स्ट हम बात करेंगे इंडिया का सेवेंटी फाइव ग्रैंड मास्टर। इंडिया का चेस में ही होते हैं ग्रैंड मास्टर ऑब्वियसली, और तमिलनाडु का ट्वेंटी सेवेंथ ग्रैंड मास्टर कौन बना है? वो है वी प्रणव। वी प्रणव इंडिया के seventy fourth, seventy fifth grand master और तमिलनाडु के ट्वेंटी सेवेंथ ग्रैंड मास्टर। इसको क्वेश्चन को ऐसे भी पूछ लेंगे कि तमिलनाडु के ट्वेंटी सेवेंथ ग्रैंड मास्टर कौन है? वी प्रणव। ऐसे पूछ लेंगे कि वी प्रणव जो इंडिया के सेवेंटी फिफ्थ ग्रैंड मास्टर बने हैं, ये किस स्टेट से बिलोंग करते हैं? ये तमिलनाडु से बिलोंग करते हैं, ठीक है। और ये सिक्सटीन ईयर्स के, सोलह साल के बस। नेक्स्ट पे आ जाते हैं, eighth edition of national handloom day कब ऑब्जर्व किया जाता है? सात August को। सात August को हम ऑब्जर्व करते हैं eighth edition of national handloom day. याद रखेंगे किस मिनिस्ट्री के द्वारा ऑब्जर्व किया जाता है? मिनिस्ट्री ऑफ टेक्सटाइल्स के द्वारा। तो करेक्ट ऑप्शन ऑप्शन फोर। नेक्स्ट, उस स्टेट गवर्नमेंट का नाम बताओ जिसने अभी अप्रूव किया है कोनासीमा डिस्ट्रिक्ट का नेम चेंज करके doctor B R Ambedkar Konaseema district कर दिया गया है। ये कहां पे करा गया है? आंध्र प्रदेश में किया गया है, इंपॉर्टेंट, ठीक है। कोनासीमा डिस्ट्रिक्ट का नाम चेंज करके क्या कर दिया गया है? Doctor B R Ambedkar Konaseema district.
नेक्स्ट, जेफरी आर्मस्ट्रॉन्ग। कौन है जेफरी आर्मस्ट्रॉन्ग? इनको अभी आईसीसीआर, आईसीसीआर अवार्ड से सम्मानित किया गया फॉर डिस्टिंग्विश्ड आइडियोलॉजिस्ट 2021 के लिए। इंडोलॉजिस्ट, नॉट आइडियोलॉजिस्ट, इंडोलॉजिस्ट, ठीक है। आईसीसीआर क्या होता है? Indian council for cultural relations के लिए, ठीक है। इनको डिस्टिंग्विश्ड इंडोलॉजिस्ट अवार्ड से सम्मानित किया गया जेफरी आर्मस्ट्रॉन्ग को। किस कंट्री से बिलोंग करते हैं? कनाडा से बिलोंग करते हैं। नेक्स्ट, किस कंट्री के द्वारा अभी एक्स वज्र प्रहार, एक्सरसाइज वज्र प्रहार, तो हमेशा याद रखना वज्र प्रहार जो एक्सरसाइज होती है ना, इंडिया एंड यूएसए के बीच में कंडक्ट कराई जाती है। और अभी इसका थर्टींथ एडिशन हमें देखने को मिला कहाँ पर? इंडिया में। इंडिया में कहाँ पर? हिमाचल प्रदेश में। हिमाचल प्रदेश में कहाँ पर? बकलो में, ठीक है। और फिर इसी के साथ साथ याद रखना जो ट्वेल्थ एडिशन था वो कहाँ पे हुआ था? यूएसए में हुआ था। तो करेक्ट ऑप्शन ये क्या होगा? इंडिया एंड यूएसए के बीच में हमें ये एक्सरसाइज देखने को मिलती है। नेक्स्ट, नेपाल के द्वारा अभी नेपाल में एनएचपीसी जो कि national hydro electric power corporation है इंडिया का, ये एक study and research project develop करेगा 750 मेगावाट का west Seti hydro power project. India की एनएचपीसी और नेपाल में ये डेवलप किया जाएगा। चलिए नेक्स्ट पे आते हैं। आरबीआई के द्वारा अभी स्मॉल फाइनेंस बैंक्स के लिए एक नॉर्म सेट किया गया है जिन्होंने दो साल ईयर्स ऑफ ऑपरेशन कंप्लीट किए हैं in the authorised dealer category two, and उनको मिनिमम जो उनकी नेटवर्थ होनी चाहिए ना, उनकी 500 करोड़, 5000 नहीं 500 करोड़ रुपए की उनकी टोटल वर्थ होनी चाहिए और उनको दो साल पूरे हो जाने चाहिए ए डी कैटेगरी में, तभी वो ए डी वन कैटेगरी में जा सकते हैं और वो फॉरेन एक्सचेंज में काम कर सकते हैं, वर्क कर सकते हैं। फॉरेक्स होता है फॉरेन एक्सचेंज, जो दूसरी कंट्रीज की करेंसीज होती हैं आप उसमें को सेल बेच सकते हैं। तो correct option option fourth. Next पे आ जाते हैं P F R D, P F R D A, pension fund regulatory development authority, इनके द्वारा भी डिसकंटिन्यू कर दिया गया है क्रेडिट कार्ड पेमेंट फैसिलिटी को in the tier two accounts of the national payment pension system NPS system. जो पेंशन सिस्टम होती है आपकी, उसमें जो क्रेडिट कार्ड फैसिलिटी को है ना, उसको बंद कर दिया गया, उसकी पेमेंट फैसिलिटी को, याद रखेंगे। चलिए next, which bank recently became, और एक चीज और, ये जो ना, अ, टायर टू में इसको बंद कर दिया गया है, ठीक है। Tier one account holder are still eligible to open the NPS tier two. Next, किस बैंक, अभी वो पहला बैंक बना इंडिया में जिन्होंने इंट्रोड्यूस किया है इनोवेटिव कैश मैनेजमेंट प्रोपोजिशन को। क्या है वो? A R S. A R S क्या है? एक्सेस रिसीवेबल्स सूट। ये एक A R S streamline receivables conciliation है जिसमें आपका कैश फ्लो इंक्रीज हो जाएगा, क्लाइंट एक्सपीरियंस बेटर होगा और lower cost of doing business रहेगी। किसके द्वारा ये innovative cash management proposition A R S access receivable suits launch किया गया? किस बैंक के द्वारा? नाम आ गया जैसे एक्सिस का तो एक्सिस बैंक के द्वारा। एमडी एंड सीईओ कौन रहेंगे एक्सिस बैंक के? अमिताभ चौधरी। 1993 में इसको लॉन्च किया गया था, मुंबई महाराष्ट्र में लॉन्च किया गया था। नेक्स्ट पे आ जाते हैं, dash became the first Indian psychologist of the US heritage wall of fame, जिनको अभी इंडिया के वो पहले इंडियन बने।
साइकोलॉजिस्ट, जिनको हेरिटेज की, अ, यूएस की हेरिटेज वॉल ऑफ फेम में इंडक्ट किया गया in the society for personality and social psychology. I repeat, in the society for personality and social psychology के वॉल ऑफ फेम पे, हेरिटेज वॉल ऑफ फेम पे यूएस में सम्मानित किया गया। वो कौन है पहले इंडियन? वो रहेंगे आपके रामधर सिंह। याद रखेंगे, इंपॉर्टेंट है, ये प्रोफेसर हैं अहमदाबाद यूनिवर्सिटी में। नेक्स्ट, जेम्स मरापे, ये अभी सेकंड टर्म के प्राइम मिनिस्टर बने हैं, किस कंट्री के? पेपुआ न्यू गिनिया के, याद रखेंगे। Next, which country's high resolution remote sensing satellite Khayyam. Khayyam एक रिमोट सेटिंग सैटेलाइट है, आ-, ईरान की सैटेलाइट है, रशिया के द्वारा इसको लॉन्च किया गया। सोयूज टू वन बी रॉकेट की मदद से इसको लॉन्च किया गया था कजाकिस्तान से, तो ईरान की है ये खय्यम सैटेलाइट। नेक्स्ट आ जाते हैं international day, international day of the world's indigenous people, इसी को हम वर्ल्ड ट्राइबल डे के नाम से जानते हैं। वर्ल्ड ट्राइबल डे या फिर international day of the world's indigenous people 2022 का यूनाइटेड नेशन के द्वारा कब ऑब्जर्व किया गया था पहली बार? अ, पहले तो ये बता दो कब ऑब्जर्व किया गया था, 9 August को ऑब्जर्व किया गया था ये डे, ठीक है। और पहली बार कब ऑब्जर्व किया गया था? 1995 में इस डे को पहली बार ऑब्जर्व किया गया था। थीम क्या याद रखेंगे? The role of indigenous women in the preservation and transmission of traditional knowledge. Next आ जाते हैं किरण पोलार्ड, वेस्ट इंडीज से बिलोंग करते हैं, ठीक है। इन्होंने अभी एक रिकॉर्ड बनाया है सबसे ज्यादा 600 टी ट्वेंटी मैचेस का खेलने का। जो ये किस कंट्री से बिलोंग करते हैं? वेस्ट इंडीज से। इन्होंने भी टी ट्वेंटी अभी रिसेंटली क्रिकेट से, इंटरनेशनल क्रिकेट से संन्यास ले लिया था। जो ये टी ट्वेंटी मैचेस खेलते हैं ना, जैसे आईपीएल लीग हो गई, तो वेरियस कंट्रीज में अलग-अलग लीग्स होती रहती हैं, टूर्नामेंट्स होते रहते हैं, उसमें ये पार्टिसिपेट किया और ये पहले प्लेयर बन गए हैं जिन्होंने 600 टी ट्वेंटी मैचेस खेले हैं। नेक्स्ट, स्टेबल कॉइन एक क्या टर्म होती है? जैसे आप यूएसडीटी क्रिप्टो करेंसी जिन लोगों ने खरीदा होगा उनको पता होगा एक यूएसडीटी होता है। तो यूएसडीटी क्या होता है? ये एक टेथर होता है, मतलब ये एक स्टेबल कॉइन है जो कि backed by US dollar and gold, ठीक है। किसी भी करेंसी को अगर गोल्ड से बैक कर देंगे ना, वो बहुत स्टेबल करेंसी हो जाती है। ऐसी अगर आपको याद हो, अफ्रीका के कंट्री ने अभी रिसेंटली क्या किया था, अ, अपने कॉइन्स रिलीज किए थे, गोल्ड कॉइन्स, 2000 कॉइन्स ये कुछ लॉन्च किए थे और इनको गोल्ड से बैक किया था, गोल्ड के कॉइन्स थे ये, ताकि उनकी जो करेंसी गिर रही थी उसको बचाया जा सके। कमिंग बैक, ठीक है, इसीलिए अभी इंडिया ने भी थोड़े टाइम पहले जब क्रिप्टो करेंसी पे रेगुलेशंस आई थी तो इन्होंने भी बताया था कि हम भी, इंडिया भी खुद की अपनी एक स्टेबल कॉइन को लॉन्च करने की बात कर रहा है। तो ये आपके स्टेबल कॉइन्स होते हैं, किस लिए होते हैं? ये डिजिटल करेंसी पे होते हैं। Next, GeM portal, government e market place अभी लॉन्च करने की बात की गई। पूछा जा रहा है कि किस मिनिस्ट्री के द्वारा लॉन्च करने की बात की गई है गवर्नमेंट मार्केट प्लेस, जहां से जो गवर्नमेंट के टेंडर्स होंगे ना, आप वो वहां से सेल कर सकते हैं और लोग वहां पे बिड कर सकते हैं। तो ये ministry of commerce and industry के द्वारा जैम पोर्टल लॉन्च करने की बात की गई।
नेक्स्ट पे आ जाते हैं, उस कंपनी का नाम बताओ जो पहली टेक्नोलॉजिकल कंपनी बनी to join with the ONDC platform. ONDC platform क्या है? जैसे आपका अमेजॉन और फ्लिपकार्ट है ना, ऐसी ये कंपनी आपकी एक वेब पोर्टल डेवलप करने की बात करी है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया, कि वहां पे आपके जैसे अभी सारी पावर जो अमेजॉन और फ्लिपकार्ट की है, ये क्या है उन कंपनीज के पास है, तो क्यों ना हम अपनी खुद की एक ऐसी कंपनी बना दें, एक ऐसी वेबसाइट, एक सर्विस प्रोवाइड कर दें कि जो अमेजॉन है और फ्लिपकार्ट है इनकी मार्केट प्लेस कम हो जाए। तो इनसे क्या होगा, जो पैसा बाहर के देशों में जाता है वो पैसा हमारा इंडिया के इंडिया में ही रह जाएगा। ठीक है, तो करेक्ट ऑप्शन क्या है? माइक्रोसॉफ्ट हेल्प करेगी इंडिया की टू लॉन्च दिस ONDC की एक वेबसाइट, ई कॉमर्स एप्लीकेशन तो वेबसाइट तो है ही, अब इनकी एक एप्लीकेशन भी लॉन्च करने की यहाँ पे बात की गई। और यहीं पे आपके जो आर्टिशंस होते हैं, मेकर्स होते हैं, कुछ भी प्रोडक्ट बनाते हैं, वो अपने प्रोडक्ट को ईजिली लिस्ट कर सकते हैं ताकि एक रीच मिल सके, एक ऑडियंस मिल सके उनको। नेक्स्ट, किस बैंक ने रिसेंटली वो पहला बैंक बन गया in India to frame a policy to finance makers of the lab grown diamonds. देखो अभी जो मोस्टली जो मैन्युफैक्चरर्स है ना, अब वो गुजरात शिफ्ट कर रहे हैं, ठीक है, जो डायमंड मैन्युफैक्चरर्स हैं, ये आर्टिफिशियल डायमंड मैन्युफैक्चरर्स होते हैं और इसके जो आर्टिफिशियल डायमंड बनाए जाते हैं, इनसे जो रियल डायमंड्स की कॉस्ट होती है वो अराउंड ट्वेंटी टू थर्टी परसेंट ही रह जाती है। ठीक है, तो क्या देखेंगे कि अभी sales S B I, State Bank of India के द्वारा वो पहला बैंक बना जिन्होंने एक पॉलिसी लॉन्च की to finance the makers of the lab grown diamond, जो कि सस्ते होते हैं आर्टिफिशियल डायमंड से, और जो सस्ते होते हैं नेचुरल डायमंड से, ये आर्टिफिशियल हो गए। और जो डायमंड होता है ना, ये कार्बन ही होता है, कार्बन को high pressure and high temperature की मदद से बनाया जाता है, और डायमंड्स ये आपके सबसे हार्डेस्ट मटेरियल होते हैं अर्थ पर। सुनील छेत्री, अभी हम बात करेंगे ऑल इंडिया फुटबॉल फेडरेशन के man footballer of the year की and women footballer of the year की। Man footballer of the year for the seven time बने सुनील छेत्री, और वीमेन की बात करूं वो है मनीषा कल्याण, ये women footballer of the year बनी पहली बार। तो करेक्ट ऑप्शन होगा ऑप्शन फर्स्ट। और एक चीज और याद रखेंगे, सुनील छेत्री है ना, ये आपके थर्ड हाईएस्ट फुटबॉल स्कोरर है, शायद गोल स्कोरर है इन द वर्ल्ड अभी। फर्स्ट पे मेसी, सेकंड पे रोनाल्डो एंड थर्ड पे शायद सुनील छेत्री आ जाते हैं with the maximum number of goals, या फिर ये सेकंड पोजीशन पे है। ये आप नीचे कमेंट करके जरूर बताइएगा, ये चीज हम क्लियर करेंगे। अच्छा क्वेश्चन है ये, ठीक है। मैं आपको शायद पहली वीडियो में भी बताना चाह रहा था, लेकिन लास्ट टाइम ये मेरे दिमाग से निकल गया था, बट इस बार ध्यान रखिएगा, हाईएस्ट स्कोरर कौन है, वो तो है मेसी, लेकिन सेकंड हाईएस्ट और थर्ड हाईएस्ट स्कोरर एक बार आप जरूर मुझे नीचे कमेंट करके बताइएगा कौन है। चलिए नेक्स्ट पे आते हैं, हम बात करेंगे पहले मेजर सिंगल टाइटल की, इनको किस ईयर में मिला। हम बात कर रहे हैं सेरेना विलियम्स की। सेरेना विलियम्स आपको जानते हैं, इन्होंने अभी थर्ड ग्रैंड स्लैम टाइटल जीता अपना, और ये टेनिस से बिलोंग करती हैं। इन्होंने रिटायरमेंट ले ली है। पूछा जा रहा है in which year she received her first grand slam title, किस ईयर में इन्होंने अपना ग्रैंड स्लैम टाइटल जीता था, पहला ग्रैंड स्लैम टाइटल कब जीता था, ये पूछा जा रहा है आपसे, बताओ।
1999 में पहला इन्होंने अपना मेजर सिंगल टाइटल जीता था। चलिए नेक्स्ट पे आते हैं। Which of the following countries received the membership of ICC? International Cricket Council की मेंबरशिप अभी तीन कंट्रीज को मिली है, Uzbekistan, Cambodia and Cote d'Ivoire. तो आप यहाँ देखेंगे तो दो ही कंट्री हैं, Cambodia and Cote d'Ivoire. Kyrgyzstan को नहीं, उज्बेकिस्तान को मिला था। तो करेक्ट ऑप्शन है ऑप्शन नंबर 5। नेक्स्ट आ जाता है where is the headquarter of State Bank of India का हेडक्वार्टर कहाँ पर है? मुंबई, महाराष्ट्र में रहेगा हेडक्वार्टर एसबीआई का। न्यूज में क्यों है? क्योंकि अभी सिंभोली शुगर्स को इन्होंने बैंकरप्ट कर दिया है because of a 395 crore rupees loan जो उन्होंने इनसे लिया था। नेक्स्ट पे आ जाते हैं, एक टर्म याद रखेंगे क्रिप्टो जैकिंग। क्रिप्टो जैकिंग क्या होती है? ये एक साइबर अटैक होता है। जो भी आपका हैकर होता है ना, वो आपके कंप्यूटर का या फिर लैपटॉप का, अ, रिसोर्सेज को यूज करता है ताकि माइन कर सके क्रिप्टो करेंसी को। आप घर बैठे आप जानते हैं क्रिप्टो करेंसी को माइनिंग की जा सकती है विद सॉफ्टवेयर, बट वो एनर्जी कंज्यूम करते हैं। तो आजकल ऐसे सॉफ्टवेयर आ रहे हैं, ऐसे हैकर्स आते हैं जो आपके कंप्यूटर को हैक करते हैं एंड बैक में, बैक एंड में आपके कंप्यूटर की पावर को यूज करते हुए आपके क्रिप्टो करेंसी को माइन करते रहते हैं और आपको पता भी नहीं चलेगा। नेक्स्ट आ जाता है विच ऑर्गेनाइजेशन जिन्होंने अभी स्पार्क लॉन्च किया। ये एक three D virtual space technology park है जहाँ पे इसरो की, पहले तो ये देख लेते हैं इसरो के द्वारा लॉन्च किया गया था। यहाँ पे क्या है, इसरो के साइंटिस्ट की इनोवेशंस, जो उनके जर्नल्स हैं, जो उनके बारे में हिस्ट्री है, ठीक है, उन्होंने जो रिसर्च की है, जो टेक्नोलॉजी है रिसर्च के पास, जो एयरक्राफ्ट हैं, ठीक है, जो अलग अलग इक्विपमेंट्स वो यूज़ करते हैं, वो सारा यहाँ पे दर्शाया गया है। ये ओपन टू टूरिस्ट है, लोग यहाँ पे जाके देख सकते हैं। इवन एक छोटी मूवी भी यहाँ पे दर्शाई गई है कि about the success of ISRO scientist. So ये इसरो के द्वारा स्पार्क लॉन्च किया गया। नेक्स्ट आ जाते हैं, according to Ministry of Petroleum and Natural Gas, target year पूछा गया आपसे इंडियन गवर्नमेंट का to increase the share of natural gas in the energy mix to 15%, जो कि अभी कितना है 6.3%। तो 6.3% से उसे 15% करने के लिए जो टारगेट ईयर गवर्नमेंट के द्वारा सेटअप किया गया Ministry of Petroleum and Natural Gas के द्वारा, वो क्या रहेगा 2030। नेक्स्ट पे आते हैं, यूएनसीटीएडी के द्वारा अभी एक रिपोर्ट रिलीज की गई थी। इनके अकॉर्डिंग इंडिया में जो क्रिप्टो करेंसी है, अ, मतलब लोगों के पास जो क्रिप्टो करेंसी है वो है 7.3% की क्रिप्टो करेंसी है, ठीक है। इससे जो इंडिया की रैंक आ जाती है सेवेंथ आ जाती है आउट ऑफ 20 नेशंस। इससे से याद रखेंगे जो टॉप 20 नेशंस है ना, उसमें अगर देखें कि किस कंट्री में सबसे ज्यादा लोगों के पास क्रिप्टो करेंसी है तो इंडिया की रैंक क्या आ जाती है सेवेंथ। यहाँ पे फिफ्थ लिखा हुआ है, इसको करेक्ट कर लीजिएगा, सेवेंथ है ये, ठीक है। तो इंडिया की सेवेंथ रैंक रह जाती है इन क्रिप्टो करेंसी। और कितने परसेंट लोगों के पास इंडिया में क्रिप्टो करेंसी है? 7.3%। टॉप पे कौन आ जाता है? US। Next, who was recently awarded with ICCR का डिस्टिंग्विश्ड इंडोलॉजिस्ट 2021 अवार्ड। अभी हमने पढ़ा था अहमदाबाद यूनिवर्सिटी के जेफरी आर्मस्ट्रॉन्ग सर को सम्मानित किया गया आपका आईसीसीआर अवार्ड से। Next, who was recently appointed as the forty ninth chief justice of India? कौन बने हैं? वो हैं आपके उदय उमेश ललित सर, ये आपके forty nine chief justice of India बने हैं। फोर्टी एट्थ कौन थे? एन वी रमन्ना सर। तो क्वेश्चन आ सकता है कि forty eight chief justice of India कौन थे? एन वी रमन्ना सर। और नए चीफ जस्टिस उदय उमेश ललित जी ये किन को रिप्लेस करेंगे? ये एन वी रमन्ना सर को रिप्लेस करेंगे by becoming the forty nine chief justice of India. Next, Janata Dal के लीडर नीतीश कुमार, इन्होंने oath Lee as the chief minister of Bihar for the eighth consecutive time, काफी इंपॉर्टेंट। नेक्स्ट, उधाना रेलवे स्टेशन ये किस स्टेट में लोकेटेड है? रीजन क्यों हम इस क्वेश्चन के बारे में डिस्कस कर रहे हैं, क्योंकि जो उधाना रेलवे स्टेशन है ना, इसको यूनिक ग्रीन रेलवे स्टेशन बोला गया है, ठीक है। ये अभी इंडिया बुक ऑफ रिकॉर्ड्स में दर्ज किया गया as the green railway station. पूछा जा रहा है ये कहाँ पे लोकेटेड है? ये आपका सूरत में लोकेटेड है, जो कि गुजरात में है। और सूरत में ही हम पढ़ते हैं कि पहला स्टील स्लैग रॉड बनाया गया था। नेक्स्ट, किस कंट्री ने अभी रिसेंटली लॉन्च किया एक joint project to accelerate the climate action in India along with India meteorological department? तो याद रखेंगे ये आपका जापान कंट्री ने आईएमडी के साथ मिलके अलॉन्ग विद यूएनडीपी एक सस्टेनेबल डेवलपमेंट प्रोग्राम लॉन्च करने की बात की act to accelerate the climate action. India में जो भी प्रोजेक्ट्स होंगे सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स पे होंगे, रिन्यूएबल एनर्जी की यहाँ पे फोकस किया जाएगा, ज़्यादा से ज़्यादा रिन्यूएबल एनर्जी पे वर्क करने की बात की गई, नए प्रोजेक्ट सेटअप करने की यहाँ पे बात की जाएगी। तो करेक्ट ऑप्शन जापान। फ्रांस की बात करें, इंडिया एंड फ्रांस ने मिलकर 2015 में इंटरनेशनल सोलर अलायंस लॉन्च किया था गुरुग्राम हरियाणा में, जिसका हेडक्वार्टर है। नेक्स्ट, उस पर्सनैलिटी का नाम बताओ जिनको अभी द लीजन ऑफ ऑनर, जो कि एक हाईएस्ट अवार्ड आ जाता है आपका फ्रांस का, उससे सम्मानित किया गया है। बताइए किनको सम्मानित किया गया इस अवार्ड से? ये है शशि थरूर सर, और इनको राइटिंग्स एंड इन स्पीचेस के लिए ये highest French order of merit award से द लीजन ऑफ ऑनर से सम्मानित किया गया। इसको पहले royal order of the legion of honour सम्मानित करते थे और बोलते थे, अब इसको the national order of the legion of honour जो कि फ्रांस का अवार्ड है, ये भी याद रखेंगे। किनको सम्मानित किया गया for writings and speeches? Shashi Tharoor sir को। नेक्स्ट आ जाता है वर्ल्ड एलिफेंट डे। अभी हमने ग्यारहवें edition of world elephant day observe किया 2022 में, कब? 12 August को। तो पहला बार हमने कब ऑब्जर्व किया था इसको याद रखेंगे 2012 में, 12 August 2012 को हमने वर्ल्ड एलिफेंट डे ऑब्जर्व किया गया था फर्स्ट टाइम, और इस बार इलेवेंथ एनिवर्सरी थी। नेक्स्ट, इंटरनेशनल यूथ डे की थीम क्या रहेगी? Intergenerational solidarity, creating a world for all ages, ये आपकी थीम रहेगी, ठीक है। ये किसके द्वारा? यूएन के द्वारा ऑब्जर्व किया जाता है इंटरनेशनल यूथ डे, काफी इंपॉर्टेंट। पहली बार कब ऑब्जर्व किया गया था? 12 August 2000 2000 को। और एक चीज़ और, ये कब ऑब्जर्व किया जाता है ये तो हमने देखा ही नहीं, ट्वेल्थ August को ऑब्जर्व किया जाता है। नेक्स्ट पे आ जाते हैं, an era of darkness the British empire in India. ये बुक किनके द्वारा ऑथर की गई है? ये शशि थरूर जी के द्वारा ये बुक ऑथर की गई है। काफी important, former international diplomat, writer and member of parliament from Thiruvananthapuram Kerala since 2009। ठीक है, एक चीज और याद रखेंगे, इनकी कुछ और बुक्स हैं जैसे bookless in Baghdad, India Shastra, why I am a Hindu, the paradoxical prime minister, the Hindu way और the era of darkness the British empire in India. ये सारे बुक्स किनकी हैं? शशि थरूर सर की। Next, in which year did the Indian government honour him with Bharat Ratna? Bharat Ratna की किन की बात की जा रही है? हम अटल बिहारी वाजपेयी जी की बात कर रहे हैं। क्यों? क्योंकि अभी 16 August को इनका हमने फोर्थ डेथ एनिवर्सरी ऑब्जर्व की है अटल बिहारी वाजपेयी की। ये 3 बार प्राइम मिनिस्टर रह चुके हैं इंडिया के और इनको अभी सम्मानित किया गया था 2015 में भारत रत्न से। ठीक है, इनको अभी श्रद्धांजलि दी गई थी prime minister of India Draupadi Murmu and president of India Draupadi Murmu ma'am and prime minister of India Narendra Modi sir के द्वारा इनकी फोर्थ डेथ एनिवर्सरी जो कि 16 August को थी, इनको ऑनर किया गया था, इनको श्रद्धांजलि दी गई थी। ठीक है, इनके मेमोरियल का नाम क्या है? सदैव अटल, और ये कहां पर है? न्यू दिल्ली में, ये भी याद रखेंगे। नेक्स्ट आ जाते हैं स्माइल स्कीम। ट्रांसजेंडर्स के लिए स्माइल स्कीम लॉन्च की गई थी ताकि ये इनकी एक्ट ऑफ बैगिंग को छुड़वा सकें और इनको शेल्टर प्रोवाइड किया जा सके, इनको एजुकेशन दे सकें, फूड प्रोवाइड कर सकें बेटर की एक बेटर लाइफ के लिए। तो ये स्कीम अभी फिर से लॉन्च की गई स्माइल 75 के नाम से, जहां पे आपको और लोगों को जो नॉट जस्ट ट्रांसजेंडर, अभी सभी लोगों को बैगिंग से छुड़वा के उनको एक बेटर शेल्टर प्रोवाइड करना, एजुकेशन देना, फूड प्रोवाइड करने की बात की गई। फिर ये स्माइल की बात करें फ्रेंड्स, मैंने आपको बताया था इसकी फुल फॉर्म भी आपको याद रखनी है। क्या होती है smile? Support for marginalised individuals for livelihood and enterprise. यहाँ पे एम का मतलब क्या हो गया? मार्जिनलाइज, तो ऑप्शन 4 यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। फिर याद रखेंगे 21-22 से लेके जो ये आपका फाइनेंशियल ईयर है 5 ईयर्स का था, 25-26 तक इसको लॉन्च किया गया। तो ईयर कहाँ कब तक लॉन्च किया गया? 25-26 तक, with an outlay of 100 crore rupees. Next, अभी ministry of finance income tax payer, ministry of finance के अनुसार इनकम टैक्स पेयर जो भी इनकम टैक्स पे करता है वो 1 अक्टूबर से आपके अटल पेंशन योजना के अंडर नहीं आएगा। रीजन बीइंग कि जो लोग टैक्स पे करते हैं उनको ही इस पेंशन का फायदा देने का कोई फायदा नहीं है। जो अंडर मार्जिनलाइज सेक्शन, जो अंडरजर्व सेक्शन है हमारी सोसाइटी के, जो और बिलो द पॉवर्टी लाइन लोग आ जाते हैं, उनको प्रोवाइड ये फैसिलिटी मिल सके, उनको ये गवर्नमेंट की तरफ से एक पेंशन मिल सके ताकि वो अपना रोजगार काट सकें। इसलिए इस स्कीम को लॉन्च किया गया और बोला गया 1 अक्टूबर से ये कैंसिल हो जाएगी। जो भी लोग आपके, आ, जो भी लोग आपके पेंशन और इनकम टैक्स भरते हैं उनके लिए एलिजिबल नहीं होगी। ठीक है, याद रखेंगे।
नेक्स्ट, नेक्स्ट हम बात करेंगे अगस्त्यमलाई एलिफेंट रिजर्व की। ये फिफ्थ एलिफेंट रिजर्व रहेगा आपका, कहाँ का? तमिलनाडु का फिफ्थ एलिफेंट रिजर्व रहेगा। और अगर मैं इंडिया की बात करूं तो ये इंडिया का थर्टी फर्स्ट एलिफेंट रिजर्व रहेगा। हम कब ऑब्जर्व करते हैं, ये मतलब क्वेश्चन पूछा जा रहा है एलिफेंट रिजर्व का ही। और अभी हमने देखा था एलिफेंट डे कब ऑब्जर्व किया जाता है, बारह अगस्त को। तो करेक्ट ऑप्शन यहाँ पे बन जाता है ऑप्शन फोर्थ, पांचवा एलिफेंट रिजर्व है ये तमिलनाडु का और इकतीसवां रहेगा ये इंडिया का एलिफेंट रिजर्व। नेक्स्ट हम बात करेंगे अभी किस इंडियन फ्रीडम फाइटर के लंदन होम में अभी रिसेंटली एक उनको ब्लू प्लेक ऑनर से सम्मानित किया गया। पहले तो ब्लू प्लेक ही देख लेते हैं, ब्लू प्लेक क्या होता है। ये एक, अ, स्कीम है, blue plaque scheme English heritage charity के द्वारा इसको रन किया जाता है ताकि जो हिस्टोरिक सिग्निफिकेंस की बिल्डिंग्स है लंदन में उनको सम्मानित किया जाता है इस ब्लू प्लेक से। तो हम किन के घर को सम्मानित किया गया? दादा भाई नौरोजी। दादा भाई नौरोजी ये पहले इंडियन फ्रीडम फाइटर थे एंड पहले ब्रिटेन के पहले इंडियन पार्लियामेंटेरियन बने थे दादा भाई नौरोजी। और ये बोला जाता है कि इंडिया से जो लोग भाग जाते थे या फिर जो इंडियन फ्रीडम फाइटर्स थे वो काफ़ी ज़्यादा लोग, कई सारे लोग इनके घर पे लंदन में जाके पनाह लेते थे, मतलब पुलिस से बचते भी थे। ये जस्ट एक स्टोरी है, करेक्ट ऑप्शन याद रखेंगे दादा भाई नौरोजी का। तो फ्रेंड्स I guess ये था हमारा सेशन। आई होप आपको पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दें एंड जल्दी से जल्दी कमेंट करके हमें बताएं कि आपके क्या व्यूज़ रहेंगे। क्या आप चाहते हैं ऐसा सेशन फ्यूचर में आता रहे तो कमेंट करके ज़रूर बताइए, इससे हमें मोटिवेशन मिलती है। एंड मैंने आपको बताया है इस वीडियो के लिंक को शेयर ज़रूर करना है, दो से तीन व्हाट्सएप ग्रुप पे, चाहे अपने फ्रेंड्स के साथ करें, नेबर्स के साथ करें, कजन्स के साथ करें, किन के साथ भी करें, बट उनको बताइए कि वन स्टॉप सॉल्यूशन है AffairsCloud for current affairs. इसी के साथ साथ फ्रेंड्स हम डेली बेसिस पे अपनी टॉपिक वाइज वीडियो जैसे national affairs, international affairs, sports, defence, awards, ये सारे टॉपिक्स हम रिलीज करते हैं, वीडियो को अपलोड करते हैं डेली बेसिस पे या मंथली बेसिस के हिसाब से होती है, पर डेली हम एक एक टॉपिक को रिलीज करते हैं, अपलोड करते हैं, जो कि आपके लिए बहुत हेल्पफुल रहेगा। फिर डेली बेसिस पे Daily Current Affairs की वीडियो डालते हैं हम। हम आपको इसी के साथ साथ Weekly बेसिस पे Weekly Current Affairs की वीडियो डालते हैं, मंथली Current Affairs की वीडियो डालते हैं, इसी के साथ साथ टॉपिक वाइज हम डालते हैं। बहुत अच्छी प्रिपरेशन होती है जो बच्चे हमारे साथ, और डेली बेसिस पे तो हम होमवर्क देते हैं आपको। अगर आप नोट्स बना रहे हैं और साथ ही साथ आप होमवर्क डेली बेसिस पे कर रहे हैं तो मैं गारंटी के साथ कह सकता हूं कोई भी आपके सिलेक्शन को नहीं रोक सकता। आपकी प्रिपरेशन बहुत अच्छी हो जाएगी एंड जो भी कंटेंट आप प्रोवाइड करेंगे आपको उसमें बहुत, जो भी कंटेंट हम आपको प्रोवाइड करेंगे उसमें आपको बहुत हेल्प मिलने वाली है। क्योंकि एक ही चीज़ अगर आप फ्रेंड्स दस-दस बार रिवाइज करेंगे, जैसे फिर आप इसी के साथ साथ आप देखेंगे आप जो हमारी एप्लीकेशन है कैरियर्स क्लाउड की, उस पर आप क्विज अटेम्प्ट करेंगे डेली बेसिस पे। उसी के साथ साथ वहाँ पे आपको पीडीएफ मिलेगी नोट्स की, उसमें बहुत अच्छी रिवीजन हो जाती है जब आप एक ही चीज़ को चार पांच बार, छः सात बार, फिर हम आपको नोट्स बनाने को बोलते हैं, आप नोट्स बनाते हैं, फिर आप उन नोट्स को रिवाइज करते हैं। तो ऐसे क्या होता है, चीज़ें बहुत बार याद होने लग जाती हैं और एक ही चीज़ को बार बार पढ़ेंगे, क्योंकि जो हम वीडियोज़ डालते हैं ना, जैसे मंथली वीडियोज़ होती हैं, Weekly वीडियोज़ होती हैं, ये एक रिविजन वीडियो होती हैं। पूरे हफ्ते के जो इंपॉर्टेंट Current Affairs हैं वो यहाँ पे कवर किए जाते हैं एंड बहुत अच्छा सेशन होता है friends. So friends, that's all for the day. Thank you and have a nice day.
That's all for the day friends, ये हमारी वीडियो थी। आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी। इसी के साथ साथ फ्रेंड्स आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, आप टेलीग्राम चैनल पे जाके हमें फॉलो कर सकते हैं। एंड इसी के साथ साथ अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम आ रही है या तो पेमेंट में या हमारे कोर्सेज के साथ, तो आप हमें कॉन्टैक्ट कर सकते हैं एट द नंबर seven six double seven triple three eight six two, या फिर आप हमारी मेल आईडी पे हमें मेल कर सकते हैं एंड I will make sure कि आपकी जो प्रॉब्लम है उसको जल्दी से जल्दी सॉल्व किया जाए। इसी के साथ साथ आप हमारे इंस्टाग्राम हैंडल AffairsCloud underscore official को फॉलो कर सकते हैं। कोड और याद रखना वो है विकास टेन। अगर आपको दस परसेंट का एक्स्ट्रा डिस्काउंट चाहिए तो आप विकास टेन का कोड यूज कर सकते हैं। आपको क्रैक टेन के अलावा दस परसेंट का डिस्काउंट यहाँ पे मिलेगा। और इसी के साथ साथ अगर आपको कोई भी इश्यू आ रहा है हमारी एप्लीकेशन से रिलेटेड, वेबसाइट से रिलेटेड, या आपका कोर्स परचेज नहीं हो रहा, या आपका कोर्स परचेज हो गया, पैसे कट गए हैं, या कोई भी इशू आ रहा है, तो आप हमें कॉन्टैक्ट कर सकते हैं एट द नंबर nine six double seven double three three eight six two, या फिर आप मेल कर सकते हैं support at the rate of affairs cloud dot com पे। एंड आई मेक श्योर हमारा रिप्रेजेंटेटिव आपको जल्दी से जल्दी आपको रीच करेगा एंड आपकी प्रॉब्लम को सॉल्व करेगा।